राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि हमें कौन सी ऐसी बातें छुपा कर रखनी चाहिए, किसी को नहीं बतानी चाहिए, जो कि हमारी तरक्की में बाधा उत्पन्न कर सकती हैं। पहली बात है कि अगर हमने कोई प्लॉट वगैरह लिया है या कोई हमने घर बनाने का प्लान किया है तो ये बात गोपनीय रखनी चाहिए, किसी को नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि इस सारे काम में कोई बाधा उत्पन्न हो जाए, हमारे को एकदम से कोई ऐसी बात घर में हो जाए, बीमारी हो जाए, दुर्घटना हो जाए, जिससे कि हमें वो प्लॉट बेचना पड़े। इसलिए ऐसी बातें किसी को भी नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि ये बातें फिर नज़र में आ जाती हैं और वो फिर काम सिरे नहीं चढ़ पाता। दूसरी बात है कि अगर हमारे पास धन है, हमने इकट्ठा किया है और कितना है, ये भी किसी को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि ये भी फिर धन को बड़ी जल्दी से किसी की नज़र लगती है और कोई ज़रूरत पड़ने पे आपसे मांग सकता है। ये भी आपको पता है कि मांगने के समय लोगों के जो तेवर हैं और होते हैं और वापस जब करने होते हैं रुपए तो तब तेवर कुछ और होते हैं। अगर आप धन देने से मना करेंगे तो आपके रिश्तों में कड़वाहट आ जाएगी और अगर दे देंगे तो वो वापस आने की ज़्यादा संभावना नहीं होती। इसलिए हमारे पास कितना धन है, कितना हमने एकत्र किया है, किसी को नहीं बताना चाहिए। तीसरी बात है कि हम अपने घर में खाने पीने के लिए कौन सी वस्तुएँ लेके आते हैं, ये कभी भी जाहिर नहीं करनी चाहिए, ना ही दिखाकर सबके सामने प्रदर्शन करके लानी चाहिए। इनकी भी बड़ी जल्दी इन वस्तुओं को भी नज़र में आती हैं और फिर या तो किसी को कोई बीमारी हो जाएगी घर में, या फिर आने वाले समय में आपके पास इतना धन नहीं होगा कि आप ऐसी खरीदारी कर सकें। इसलिए ये बात भी छुपा कर ही रखनी चाहिए। वैसे भी पहले भी लोग कहते थे कि खाना, दौलत और औरत, ये तीनों चीज़ पर्दा चाहती हैं। ये बात बुजुर्गों की कही हुई है, आज की नहीं है। इसलिए इन बातों को भी पर्दे में ही रखना चाहिए।
और जो अगली बात है वो ये है कि हमेशा औरतों को घर में सिर पर पल्लू लेकर रखना चाहिए। अगर ये संभव नहीं है तो अच्छे जो वस्त्र हैं वो घर में पहनने चाहिए, क्योंकि घर में सब बड़े भी होते हैं और एकदम से कोई बाहर से भी आ जाता है। इसलिए कम से कम जो रात में वस्त्र पहनने जाते हैं वो दिन में नहीं पहनने चाहिए। औरत को हमेशा पर्दे में ही रहना चाहिए। इस तरह से ये बातें हैं जो कि हमें गोपनीय रखनी चाहिए, सबसे छुपा कर रखनी चाहिए। अगर हम अपनी जीवन में तरक्की चाहते हैं तो इन बातों का अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए। आशा है कि ये मेरा वीडियो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। अगर अच्छा लगे तो इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जय माता दी।